भगवान श्री कृष्ण का जन्म भाद्रपद अष्टमी तिथि में रोहिणी नक्षत्र में अर्धरात्रि को हुआ था, इसीलिए अष्टमी तिथि को रोहिणी नक्षत्र में भगवान श्री कृष्ण का जन्मोत्सव मनाते हैं। लेकिन इस बार अष्टमी तिथि में रोहिणी नक्षत्र संयोग नहीं बन रहा है, इसी वजह से श्रद्धालु श्री कृष्ण जन्माष्टमी की तारीख को लेकर असमंजस में हैं। इस साल 11 अगस्त को अष्टमी तिथि है और जब रोहिणी नक्षत्र का प्रवेश होता है तो तिथि परिवर्तित हो जाती है। इसीलिए लोग असमंजस में हैं कि श्री कृष्ण का जन्म उत्सव अष्टमी तिथि को मनाए या रोहिणी नक्षत्र में। ज्योतिषियों के मुताबिक गृहस्थ लोग 11 अगस्त को, जबकि वैष्णव यानी साधु संत 12 अगस्त को जन्माष्टमी का पर्व मनाएंगे। जानकारी देते हुए पंडित त्रिलोक प्रसाद दुबे ने बताया कि इस बार अष्टमी तिथि 11 अगस्त को सुबह नौ बजकर छह मिनट पर प्रारंभ होगी, जो कि 12 अगस्त को सुबह ग्यारह बजकर सोलह मिनट तक रहेगी, जबकि रोहिणी नक्षत्र 12 अगस्त को रात तीन बजकर पच्चीस मिनट से प्रारंभ होगी, जो कि 13 अगस्त की रात पाँच बजकर इक्कीस मिनट तक रहेगी। इसीलिए गृहस्थ लोग 11 अगस्त को ही श्री कृष्ण जन्माष्टमी मनाएंगे। गृहस्थ लोग 11 अगस्त को व्रत रखेंगे, जबकि 12 अगस्त को व्रत का पारण करेंगे। शैव संप्रदाय के लोग यानी सन्यासी, साधु संत, बैरागी अपना जीवन ईश्वर की भक्ति में समर्पित कर देने वाले लोग 12 अगस्त को श्री कृष्ण जन्मोत्सव मनाएंगे। यहाँ यह भी बताते चले कि ऐसे लोग काफी विद्वान होते हैं, उनके अपने विधि विधान होते हैं, लेकिन वह गृहस्थ यानी घर परिवार के पालन पोषण करने वाले लोगों के लिए नहीं होते। अब आपको बताते हैं कि अष्टमी तिथि क्या है और समय क्या होगा तथा अष्टमी तिथि समाप्त कब होगी और समय कब होगा। अष्टमी तिथि 11 अगस्त मंगलवार सुबह नौ बजकर छह मिनट से आरंभ होगी। अष्टमी तिथि 12 अगस्त बुधवार सुबह ग्यारह बजकर सोलह मिनट तक समाप्त होगी। छत्तीसगढ़ से स्टेट हेड प्रणय अग्रवाल की रिपोर्ट।
बारह अगस्त को कृष्ण जन्माष्टमी मनाया जाएगा। इस दिन बारह अगस्त को रात्रि में रोहिणी नक्षत्र का प्रवेश है और रोहिणी नक्षत्र में भगवान श्री कृष्ण जी का जन्म हुआ था। तिथि सह उदय को नहीं देखा जाएगा इसमें इसमें देखा जाता है उदया तिथि में जिस दिन अष्टमी आता है उस दिन का ज़्यादा महात्मा हमारे ज्योतिष शास्त्रों में बताया गया है। इसलिए बारह बारह अगस्त को कृष्ण जन्माष्टमी सभी प्रांतों में रहना चाहिए। सारे विश्व में ये व्रत एवं पूजन भगवान श्री कृष्ण जी की करना चाहिए। और क्या बोलूँ? हो गया।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।